नमस्कार, आप City Post live देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सचिन तिवारी। बीपीएससी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसको लेकर कई सारे छात्रों के मन में सवाल चल रहा है। यहां तक कि बीएड अभ्यर्थियों के मन में भी सवाल चल रहा है या कई ऐसे जो छात्र हैं उनके मन में भी सवाल चल रहा है, जिसको लेकर हमारे साथ बात करने के लिए Naween सर है। जी सर, बीपीएससी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, कई स्टूडेंट परेशान हैं, उनके मन में कई सारे सवाल चल रहे हैं, तो क्या लगता है?
जी। अ, जी अ, बिल्कुल। और सबसे पहले तो अ, तमाम अभ्यर्थी जो इस बार पास किए हैं, अच्छी खासी संख्या है, सभी को बेहतर भविष्य की शुभकामनाएं। रिजल्ट हुआ है, निश्चित रूप से अ, उनका भविष्य एक नई दिशा में बढ़ रही है। लेकिन अ, साथ में हम ये भी कहना चाहते हैं कि जिन अभ्यर्थियों का रिजल्ट कुछ एक मार्च से छूटा छूटा है, तो अगर निश्चित रूप से कट ऑफ से बाहर हुए हैं, नहीं हुआ है, तो गम तो निश्चित रूप से है, परेशानी है। लेकिन अगर एक तरीके से देखा जाए तो अभी आयोग को बहुत कुछ स्पष्ट करना है। और लेकिन इसके पहले हम आपको ये भी कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से बीपीएससी शुरू से लेकर लास्ट तक बीपीएससी चेयरमैन का एग्ज़ाम कंडक्ट जिस तरीके से कराए और बेहतर एक माहौल बना करके सारा कुछ किए, तो वो काबिल तारीफ़ है, क्योंकि इससे पहले लगातार आयोग पर प्रश्न चिन्ह लगता रहा है। लेकिन इन्होंने हर एक चीज़ इतना क्लियर तरीके से, हर एक चीज़ को ढंग से बताए भी कि हमने कैसे कैसे किया, और किसी को भी थोड़ा सा भी शक उन पर नहीं रहा, बीपीएससी पे शक नहीं रहा और किसी को भी शक की गुंजाइश नहीं रही कि कहीं गड़बड़ी हुई होगी। लेकिन अब जाकर के लास्ट में जब रिजल्ट फाइनल आता है तो अड़तालीस हज़ार एक सौ सैंतीस सीट वैकेंट बताया जा रहा है कि इतनी सीट खाली रह गई। इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं? क्या वास्तविक रूप से अड़तालीस हज़ार एक सौ सैंतीस सीट ही खाली है आ, कि इसके अलावे भी और सीट वैकेंट रह सकती है? प्रश्न यहीं पर है। तो हम ये कहना चाहेंगे कि कुल मिलाकर के एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ वैकेंसी में से एक लाख बाईस हज़ार तीन सौ चौबीस यानी बहत्तर परसेंट वैकेंसी को भरने की बातें कही गई बीपीएससी चेयरमैन सर के द्वारा। अब सवाल ये उठता है कि इसमें कई जगह पे थोड़ा विवाद नज़र आ रहा है कि एक ही अभ्यर्थी जिनका कि अलेवन ट्वेल्थ में रिजल्ट हुआ, उसी अभ्यर्थी का वन टू फाइव में भी रिजल्ट देखा गया, और चूंकि अभी नाइन टेंथ का रिजल्ट नहीं दिया गया है, मे बी कि नाइन टेंथ का रिजल्ट जब दिया जाएगा तो वही अभ्यर्थी, बहुत सारे कॉमन अभ्यर्थी नाइन टेंथ में भी नज़र आएंगे। तो कहीं ना कहीं सरकार को ये क्लियर करना चाहिए, आयोग या शिक्षा विभाग को ये क्लियर करना चाहिए कि ये जो कॉमन अभ्यर्थी हैं तो ज्वाइन तो कहीं एक ही जगह करेंगे स्वाभाविक रूप से, तो बाकी जो दो जगह सीट वैकेंट होगा, तो क्या इसी वैकेंसी में से बचे हुए जो अभी बाहर हुए स्टूडेंट हैं जिनका कि उसके बाद का मार्किंग हुआ होगा, क्या उनको मौका इस पर मिलेगी? ये निश्चित रूप से क्लियर करना चाहिए।
और ऐसे हज़ारों सीट वैकेंट फिर दोबारा से होगा। और इसके अलावे आप देखेंगे कि आपने सीटेट अपेयरिंग को मौका दिया था, डीएलएड बीएड अपेयरिंग वालों को मौका दिया था और दसों हज़ार ऐसे बच्चे हैं जिनका कि वन टू फाइव में पास तो कर गए हैं लेकिन सीटेट में फेल कर गए, बीएड में फेल कर गए, डीएलएड में फेल कर गए। आखिर उनका जो सीट वैकेंट होगा उस सीट का क्या? क्या दूसरे बच्चों को, दूसरे अभ्यर्थी को वहाँ पर मौका मिलेगी कि ये सारे बचे हुए सीट को नेक्स्ट वैकेंसी में ऐड कर दिया जाएगा? अगर डायरेक्ट जिस तरीके से आप पेपर में भी देखे होंगे तो उसमें भी ये बातें क्लियर रूप से दिया हुआ था कि जो वैकेंसी बच जाएगी, खाली रह जाएगी, उसको आगामी वैकेंसी में ऐड कर दिया जाएगा। तो डेटा के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो सत्तर हज़ार प्लस अपकमिंग वैकेंसी है और अड़तालीस हज़ार एक सौ सैंतीस सीट अभी वैकेंट दिखाया जा रहा है। और ये जितनी बातों पर हम डिस्कशन किए हैं तो कम से कम पंद्रह बीस हज़ार सीट और ऐड हो जाएगा। तो डेटा के हिसाब से वो लगभग दुगुना सीट और हो जाएगी वहाँ पर। लेकिन ये अभ्यर्थी पूरी तरीके से ठगा हुआ महसूस यहाँ अभी से करने लगे हैं, क्योंकि अभी तक कट ऑफ क्लियर नहीं की है आयोग और इसके बाद बाकी बचे हुए सीट के बारे में वेटिंग का प्रावधान होना चाहिए था, वो क्लियर नहीं किया गया। यहाँ तक कि हमको लगता है कि आयोग को शुरू में ही पोस्ट ऑफ प्रेफरेंस ले लिया जाना चाहिए था कि आप पोस्ट की वरीयता बना के दीजिए कि किस पोस्ट को प्रेफरेंस को मैं ऊपर रखना चाहते हैं, किसको बाद में। तो उस परिस्थिति में निश्चित रूप से मैक्सिमम छात्र अलेवन ट्वेल्थ को पहले रखते, नाइन टेंथ और लास्ट में वन टू फाइव का। लेकिन ऐसा वरीयता तो लिया नहीं गया। ऐसा करने से क्या होता कि जब वेरिफिकेशन होता तो सीट लॉक करते चले जाते और नीचे वाले स्टूडेंट को लगातार मौका मिलते चला जाता और नीचे जो वन टू फाइव वाले हैं उसको मैक्सिमम लाभ होता उन अभ्यर्थियों को। लेकिन ऐसा कुछ भी अभी देखने को नहीं मिल रहा है।
स्टूडेंट कई सवाल खड़े कर रहे हैं कि जो कई सवाल खड़े कर रहे हैं कि जो कट ऑफ मार्किंग है उसको स्वैप नहीं कर किया गया, तो उसको लेकर काफ़ी परेशान है स्टूडेंट। उन लोग का कहना है कि इसको स्वैप करना चाहिए था ताकि हम लोग को परेशानी हो उसमें जो भी सीट बाकी था उसको।
हम्म। मैं भी मैं मैं भी कि आयोग इस पर तो कुछ ना कुछ करेगी। जिस तरीके से हर एक चीज़ बड़ा बेहतर तरीके से क्लियर की है, बीपीएससी चेयरमैन के द्वारा किया गया है, तो इस चीज़ को भी किया जाएगा। लेकिन देरी क्यों? जितनी जल्दी हो ये चीज़ क्लियर कर दिया दिया जाना चाहिए था। हाँ, एक इशू ज़रूर है कि जो 20 तारीख को बीएड और डीएलएड का जो मामला है, तो मे बी कि उसको लेकर के कुछ वापों की स्थिति बनी हुई हो, जिसको लेकर के पूरी सीट अभी नहीं क्लियर किया गया है। तो अब तो ज़्यादा समय नहीं, एक से दो दिन की बातें हैं, वहाँ पर भी हम देख लेंगे कि आगे चल कर के क्या होता है। लेकिन सारी वस्तु स्थिति शिक्षा विभाग को स्पष्ट करनी चाहिए थी, जिससे कि थोड़ा भी संशय छात्रों के मन में न रह जाए।
एक, एक आखिरी सवाल है सर, जो बीएड अभ्यर्थी हैं उन लोग का मामला तो कोर्ट में चल रहा है, तो उन लोग को अभी तक प्रकाशित नहीं किया गया उनका रिजल्ट को, तो कैसे उसको
हम्म। नहीं, उसका तो मामला चूँकि कोर्ट के अधीन है, तो हाँ कोर्ट के अधीन है, दो दिन के बाद तो उनका सारा मामला क्लियर हो ही जाएगा।
बीस तारीख को
तो उसी समय आ, स्थिति सारी स्पष्ट होगी कि उन बीएड वालों का क्या या डीएलएड के बचे सीटों का क्या। तो दो दिन वेट करने, कर लेना मेरे ख्याल से बेहतर है।
तो ये थे Naween सर, इन्होंने तमाम मुद्दों को लेकर क्या कहा, जो बीपीएससी का रिजल्ट जारी किया गया है उसके तमाम जो मुद्दे हैं जो कि कट ऑफ मार्किंग के लेकर और बीएड अभ्यर्थी को लेकर इन्होंने क्या कुछ कहा। आपका इस खबर में क्या प्रतिक्रिया होगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।